नमस्कार दोस्तों, चाइना के अंदर रिसर्चर्स ने फाइंड किया है 24 न्यू कोरोना वायरसेस। जी हां, इतनी बड़ी संख्या में कोरोना वायरस फाउंड किया गया है। डोंट वरी, अभी के लिए ऐसा कोई इससे खतरा नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये जो रिसर्चर्स हैं उनका कहना है कि हमने बहुत सारे बैट्स में से जो चमगादड़ होते हैं उनमें से सैंपल कलेक्ट किया था और उसके अंदर हमने रिसर्च किया तो पाया कि 24 नए कोरोना वायरस इस समय एनवायरनमेंट में और मौजूद हैं। ये आप कई सारे न्यूज देख पाओगे, researchers in China find batch of new corona viruses in bats, और यहां पर भी आपको न्यूज देखने को मिलेगा। तो बेसिकली अब क्या हो रहा है कि आपको पता होगा चाइना के ऊपर प्रेशर डाला जा रहा है कि वो यहां पर बताए कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। क्या ये जो सार्स सी ओ वी टू है, कोविड नाइनटीन वाला है, वुहान वायरस है, क्या ये चाइना के लैब से लीक हुआ है? तो इसको लेकर यहां पर जांच के लिए प्रेशर बनाया जा रहा है। तो कई लोगों का ऐसा मानना है कि ये वाला जो नया रिसर्च लाया गया है चाइना के द्वारा, ये हो सकता है कि प्रोपेगेंडा रिसर्च हो। जी हां, ये मैं आपको वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि इस रिसर्च के माध्यम से चाइना ये प्रूव करने की कोशिश कर रहा है कि देखो जो कोरोना वायरस है वो आपका ऑलरेडी एनवायरनमेंट में बड़ी मात्रा में प्रेजेंट रहता है और इसी के तहत कोविड नाइनटीन भी हो सकता है कि वहीं से आया होगा। तो आई होप कि आप ये लिंक समझ पा रहे होंगे। तो चलिए इसको थोड़ा और डिटेल में समझते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, कहां से ये 24 न्यू कोरोना वायरस की हम चर्चा कर रहे हैं। तो अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो इसके बारे में सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं यहां पर हुआ क्या है। देखिए, चाइनीज जो रिसर्चर्स हैं, वहां की जो यूनिवर्सिटी है, मैं आपको बताऊंगा आगे, उन्होंने यहां पर कई सारे चमगादड़ में से सैंपल्स कलेक्ट किया और उसके बारे में जीनोम सीक्वेंसिंग की, उसके बारे में पता लगाने की कोशिश की और उसके अंदर यहां पर पाया कि बहुत सारे कोरोना वायरस जो नए हैं वो एनवायरनमेंट में देखने को मिले हैं। और ये जो डिस्कवरी है वो बताया जा रहा है कि यूनान प्रोविंस, मैं आपको दिखाता हूं चाइना का मैप, जैसा कि आप यहां पर देख सकते हो, इसकी जो कैपिटल है वो बीजिंग ऊपर साइड में, नॉर्दर्न साइड में आपको देखने को मिल रहा होगा। लेकिन जो यूनान प्रोविंस है वो उसका बॉर्डर आप देखोगे तो भारत के साथ सटता हुआ, जो ईस्टर्न बॉर्डर है ना हमारा अरुणाचल प्रदेश, उसके साथ ये बॉर्डर सटता है एकदम ईस्टर्न साइड में। तो ये है आपका यूनान प्रोविंस और इसके इसी के जस्ट नीचे आपको पता है म्यांमार भी आता है। तो यहां से कई सारे सैंपल्स कलेक्ट किए गए थे बताया जा रहा है और इसी से 24 नए कोरोना वायरस फाउंड किया गया है। अब इसके तहत जो चाइना है वो ये कह रहा है कि आप देख सकते हो कि जो कोरोना वायरस है वो बड़ी मात्रा में एनवायरनमेंट में प्रेजेंट रहता है, उसके अंदर पोटेंशियल होता है कि वो यहां पर ह्यूमंस में भी फैल जाए और इसमें से ज्यादातर कॉमन कोल्ड जैसे होते हैं, मतलब नॉर्मल जो फ्लू होता है हमें उसी प्रकार से कई देखने को मिलते हैं, लेकिन कुछ इसमें से ऐसे हो सकते हैं जो कि बहुत ज्यादा स्प्रेड करने में पोटेंशियल रखते होंगे। इसके अलावा अगर आपको एक और चीज समझना है, कोरोना वायरस की जब हम बात कर रहे हैं तो याद रखिएगा पिछले दो दशक की अगर हम देखें, पिछले 20 वर्षों के अंदर, तो यहां पर टोटल 3 कोरोना वायरस सामने आए हैं जिसने वाइड स्प्रेड इलनेस किया है और डेथ किया है पूरे विश्व के अंदर। जैसे कि आपको याद होगा 2002 में सार्स आया था, जिसको हम सार्स सीओवी कहते हैं नॉर्मल। अभी जो 2019 वाला है ये क्या है, ये सार्स सी ओ वी टू है जो 2002 में आया था, ये आपका सार्स सी ओ वी था बस, ठीक है। और फिर 2012 में आया था M E R S, Middle East Respiratory Syndrome, ये भी आपका कोरोना वायरस था। और ये तीसरा वाला तो जाहिर सी बात है वुहान वायरस, हम सबको इसके बारे में पता है। तो ये तीन अभी तक पिछले 20 वर्षों में देखने को मिले हैं, जिसकी वजह से पूरे विश्व में कई सारी इलनेस हुई है, डेथ हुई है। लेकिन जो ऑब्वियस सी बात है, जो लेटेस्ट वुहान वायरस वाला है उससे सबसे ज्यादा इलनेस और डेथ आपको देखने को मिलेगा। तो ये जो नया रिसर्च किया गया है इसको भी ध्यान रखिएगा, चाइना के अंदर जो यूनिवर्सिटी ऑफ शेंडोंग है उनके द्वारा रिसर्च किया गया है, उनके कोलीग्स के द्वारा, रिसर्चर्स के द्वारा। ऐसा बताया जा रहा है कि वो उन्होंने एक फॉरेस्ट ड्वेलिंग जो होता है बैट्स का, चमगादड़ का, बहुत सारे जहां पाए जाते हैं, वहां पर वो गए थे। और 2019, मई 2019 से लेकर नवंबर 2020 के बीच में उन्होंने बहुत सारे बैट्स में से सैंपल कलेक्ट किए। और सैंपल बेसिकली उनके जो वेस्ट होते हैं, जैसे यूरिन हो गया, फीसेस हो गया, उनके वेस्ट का सैंपल कलेक्ट किया। साथ ही साथ जो स्वैब टेस्टिंग नॉर्मल ह्यूमंस में भी आपने देखा होगा, माउथ में से जो स्वैब निकाल कर टेस्टिंग की जाती है वो भी यहां पर किया गया। और इसी के तहत ये जो टोटल 24 नए वायरसेस हैं वो यहां पर दे-, देखने को मिले हैं और ये जीनोम सीक्वेंसिंग के थ्रू फाइंड आउट किया गया है। अब इसमें एक और चौंकाने वाल-, वाली बात यह है कि इन 24 में से जो एक आपका सबसे क्लोजेस्ट बताया जा रहा है सार्स सी ओ वी टू के, मतलब जो अभी चल रहा है ना वुहान वायरस, उसके सबसे क्लोजेस्ट ये वाला सैंपल बताया जा रहा है R P Y N O six. ये सबसे क्लोजेस्ट तो है, लेकिन जाहिर सी बात है ये सेम नहीं है। अब देखिएगा, जब भी हम वायरस की बात करते हैं ना, तो उसका वो कितना ज्यादा तेजी से स्प्रेड कर सकता है वो डिपेंड करता है वायरस के स्पाइक प्रोटीन के ऊपर। हम सबको पता होगा जो प्रोटीन है आपका स्पाइक में, उसके अंदर कितनी क्षमता है कि वो पेनिट्रेट कर सकता है ह्यूमन सेल्स के अंदर, उसी के तौर पर हम डिफाइन करते हैं। तो ये जो सबसे क्लोजेस्ट बताया जा रहा है इस 24 न्यू वायरस में से, इसका स्पाइक प्रोटीन थोड़ा सा डिफरेंट है। तो जाहिर सी बात है इसमें परेशान होने के लिए अभी तक तो कोई आवश्यकता नहीं है। तो बेसिकली ये जो रिसर्चर्स हैं वो क्या शो कर रहे हैं, that these results clearly demonstrate that viruses closely related to SARS C O V two continue to circulate. तो ये रिसर्चर्स का कहना है कि इस तरह के जो वायरस हैं वो लगातार फैलते रहते हैं अलग-अलग रीजन्स के अंदर, जरूरी नहीं है कि वो चाइना के अंदर ही हो, लेकिन हाँ कुछ रीजन्स में ज्यादा मात्रा में फैल सकते हैं। तो बेसिकली ये जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं 2019 वाला जो सार्स सी ओ वी टू सामने आया था। लेकिन यहां पर एक क्वेश्चन ये आता है कि ये जो वायरस है तो इसका मतलब क्या हुआ, क्या ये चमगादड़ ही इसका सोर्स है, क्या ये वहीं से निकलकर ह्यूमंस में फैला है? क्योंकि अभी तक याद रखिएगा सार्स सी ओ वी जो टू है 2019 वाला वुहान वायरस, उसका सोर्स अभी तक पता नहीं चल पाया है क्लियरली कि एग्जैक्टली ये आया कहां से, और इसीलिए सबसे ज्यादा डाउट होता जा रहा है क्योंकि ऑलरेडी डेढ़ साल हो चुके हैं, अभी तक तो सोर्स इसका पता लग जाना चाहिए था, लेकिन अभी तक सोर्स पता नहीं लगा है। जहां तक डब्ल्यू एच ओ का सवाल है, उन्होंने इसी साल जो भी जांच किया था उसमें यही कहा था कि लाइकलीएस्ट सोर्स इसका बैट हो सकता है, लेकिन जरूरी नहीं है, हो सकता है कि ये दूसरे किसी एनिमल से भी आया होगा। और स्पेशली जो मिंक्स हो गए, कैट्स हो गए, ये भी काफी ज्यादा पोटेंशियल रखते हैं। जैसे कि 2002 से 4 के बीच में जो चाइना से ही कोरोना वायरस निकला था, सार्स वाला जो मैंने आपको बताया, इसका अगर आप एनिमल देखोगे, सोर्स देखा गया था वो आपका सीवेट जो कैट है ये वाला, इसके अंदर पाया गया था, इसके माध्यम से ये ह्यूमंस के अंदर फैला था। तो ये रिसर्चर्स फर्दर जो है, ये जो यूनिवर्सिटी ऑफ शेंडोंग, शेंडोंग है, इनके रिसर्चर्स का कहना है कि चमगादड़ के पास बहुत सारा यहां पर वायरसेस होता है, सिर्फ कोरोना वायरस ही नहीं, इसके अलावा हेंड्रा वायरस हो गया, मार्बर्ग वायरस हो गया, एबोला वायरस हो गया, इन सबका सोर्स जो है वो बैट्स को बताया जाता है। तो एक तरह से वो, मैं बार बार यही कह रहा हूं कि वो लोग जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं, और उनका यह भी कहना था कि ये जो वायरस है वो सिर्फ बैट्स और ह्यूमंस को ही नहीं, कई सारे जो डोमेस्टिक एनिमल्स हैं, वाइल्ड एनिमल्स हैं, इनफैक्ट आपने रिसेंटली कुछ सुना होगा भारत में भी जो लायंस वगैरह का पॉपुलेशन है उसके अंदर भी कोरोना वायरस फैल गया था। तो इनका कहना है कि ये सब में भी ये फैल सकता है। और ये जो रिसेंटली 24 वाले नए कोरोना वायरस आए हैं, ये ज्यादातर सैंपल्स दिए गए थे हॉर्स शू बैट्स में से। अब चमगादड़ की भी अलग-अलग प्रकार आपको देखने को मिलेगा, तो उनका क्या होता है, सेक्शंस होता है, उसमें से एक सेक्शन जो है वो यहां पर हॉर्स शू शेप जैसा देखने को मिल रहा था, इसीलिए इसका नाम दे, दे दिया गया हॉर्स शू बैट्स। तो ये अभी तक के लिए रिसर्चर्स के द्वारा बताया गया है, जो भी रिपोर्ट्स चाइना से सामने आई है वो मैंने आपको बता दिया। अब इसको आपको लिंक करना है जो डिमांड इस समय चल रही है पूरे विश्व के अंदर। इस समय पूरे विश्व में अंदर क्या डिमांड चल रही है कि नए सिरे से सही तरीके से, ट्रांसपेरेंट तरीके से जांच हो, चाइना सारी चीजें यहां पर सामने रखे। और रिसेंटली यहां पर जो इन्वेस्टिगेशन है वो और ज्यादा इंटेंसिफाई हो गया है, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया डेढ़ साल हो चुके हैं, अभी तक इसका सोर्स पता नहीं लगा है। तो इसमें एक बहुत ही प्रोबेबल थियरी ये बताई जा रही है, क्योंकि आपको मैंने क्या बोला, ये वाला जो सैंपल था वो 2019 से ही कलेक्ट किया जा रहा था। तो चाइना के अंदर ये जो हम बात करते हैं ना बार बार, वुहान इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी, ठीक है, तो इसके अंदर क्या होता है कि बहुत सारे वायरस के सैंपल्स लाए जाते हैं, उसके बारे में जांच की जाती है। तो ये एक थियरी बार-बार सामने निकल कर आ रही है कि 2015-16 में भी कुछ सैंपल्स लाए गए थे, हो सकता है कि वहां से कोई चीजों का परीक्षण किया जा रहा होगा। वो लोग क्या करते हैं कि वायरस पे जो आपके प्रोटीन है, स्पाइक प्रोटीन मैंने आपको दिखाया था, उसको चेंज करने की कोशिश करते हैं, देखने की कोशिश करते हैं क्या वो ह्यूमन सेल्स के साथ हो रहा है कि नहीं। उसमें क्या किया जाता है, कई बार रैट्स के अंदर जो चूहे होते हैं उनमें ह्यूमन सेल्स का जो रिसेप्टर्स है उसको फिल किया जाता है और उसको जांच की जाती है कि क्या ये वायरस रैट्स में जा पा रहा है कि नहीं। तो हो सकता है कि इस तरह का कुछ किया जा रहा होगा चाइना के द्वारा और वो फिर यहां पर वुहान लैब से लीक हो गया, और इसी की वजह से यहां पर जो चाइना है उसके ऊपर प्रेशर है और यहां पर इस तरह की थियरी लाने की कोशिश कर रहा है। उसने अभी रिसर्च को लेकर फैला दिया है और यह कहा है कि देखिए 24 नए कोरोना वायरस, मतलब कि यहां पर कोरोना वायरस तो रहता ही है, इसी प्रकार से 2019 वाला भी आया होगा। तो आई होप कि इसमें जो भी क्लैरिटी है वो आपको आ गई होगी। प्लस आपको पता ही है कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा जो यूएस इंटेलिजेंस ऑफिशियल्स हैं उनको इन्वेस्टिगेट करने के लिए सारी जांच दे दी गई है, और डोनाल्ड ट्रंप तो काफी लंबे समय से कह ही रहे हैं कि ये लैब से ही निकला है, बट बहुत ही कम प्रोबेबल चांस है कि यहाँ पर चाइना कुछ सही तरीके से चीज़ों को बता पाएगा। हर बार कुछ ना कुछ नया चीज़ें लेकर आने की कोशिश करता है, जो भी है देखेंगे आगे। लेकिन जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए लेकर आया हूं। बैट्स, I am sure हम सब इसके बारे में जानते होंगे। तो जो बैट्स हैं they can also fly in the dark. हमको पता है रात में वो फ्लाई कर सकते हैं because they are capable of taking the help of what, उनके पास क्या क्षमता होती है जिसके माध्यम से वो फ्लाई कर सकते हैं डार्क में भी। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो आ सकते हैं। और अगर आप इकोनॉमिक्स पढ़ना चाहते हैं, किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो हमारे वेबसाइट विजिट करिए, ऐप को डाउनलोड करिए। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.